नमस्कार, NEWSONE11 में आपका स्वागत है। मैं हूं पूजा वर्मा। Bihar के सीएम नीतीश कुमार Twitter पर आज ट्रेंड कर रहे हैं। बात इसलिए क्योंकि नीतीश का विश्वासघात करके लोग उन्हें टैग कर रहे हैं और हजारों Twitter, Twitter हैंडल जो भी यूज कर रहे हैं लोग, उन्होंने ट्वीट करके नीतीश कुमार को इस तरीके से टैग किया है। इसमें तेजस्वी यादव और उपेंद्र कुशवाहा ने भी निशाना साधा है। तेजस्वी यादव ने ट्वीट किया है कि क्या नीतीश कुमार नहीं जानते कि सीआरबी देश को बांटेगा, लेकिन कुर्सी के चक्कर में संविधान, जनादेश और समाज से विश्वासघात कर रहे हैं। किसके ड-, से डरे हुए हैं कि कट्टर सांप्रदायिक तक बनाने को तैयार हो गए हैं। खुद चंद दिनों पहले तक इसका विरोध कर रहे थे। लगातार तेजस्वी यादव नीतीश कुमार पर सवाला निशान कर रहे हैं और अपने निशानों के, अ, आपको अपने सवालों से वो लगातार जो नीतीश कुमार है उनको घेरते हुए नजर आ रहे हैं। लगातार इस तरीके से बीते दिनों तेजस्वी यादव ने धरना किया और लोगों को इकट्ठे करके शपथ लिवाई कि वो ये पास करने नहीं देंगे। और हालांकि राज्यसभा और लोकसभा दोनों से जो नागरिकता संशोधन बिल है वो पास हो चुका है, लेकिन तेजस्वी यादव लगातार इसको लेकर के प्रदर्शन कर रहे हैं। राजद लगातार इसको लेकर के सवाल उठा रहे हैं। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार पर तंज कसते हुए ट्वीट किया है और उनसे सवाल किया है कि क्यों डर रहे हैं नीतीश कुमार। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने अपने फेसबुक पर लिखा है, नागरिकता संशोधन विधेयक एक ऐसा कानून है जो इस समाज को धर्म के आधार पर बांट देगा। हमारा संविधान कहता है कि धर्म के आधार पर हमें यह निश्चित कभी नहीं करेंगे कि किस व्यक्ति का ये किस समुदाय को कितना अधिकार मिलेगा या कितना सुविधाएं सरकार सुनिश्चित कराएगी। ये कानून संविधान और भारतीय परंपराओं की धज्जियां उड़ाता है और धर्म के आधार पर भारत की नागरिकता को कानून रूप, कानूनी रूप देता है। शरणार्थी वही लोग होते हैं जो जरूरतमंद होते हैं, सताए लोग होते हैं जिनका उनके अधिकारों से वंचित कर दिया जाता है। ऐसे लोग कोई भी हो सकते हैं, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो या ईसाई हो। लगातार तेजस्वी यादव ने अपनी जो बातें हैं वो पूरी तरीके से अपने इस फेसबुक पर पोस्ट है उसके जरिए कहने की कोशिश की है और नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट किया है और उन्होंने कहा है कि ऐसा कानून पाकिस्तान में हो सकता है, अफगानिस्तान में हो सकता है या फिर हिटलर के नाजी जर्मनी में हो सकता है, भारत में कभी नहीं हो सकता। उन्होंने ये भी कहा है कि हम गंगा जमुना तहजीब को बिगाड़ने नहीं देंगे। हमें ये तय करना होगा कि हम पाकिस्तान बने या भारत। ऐसा नहीं हो सकता कि हमारा कानून नाजी जर्मनी और पाकिस्तान जैसा हो जाए, लेकिन हम हिंदुस्तान बने रहेंगे। जिस तरीके से सीएबी को लेकर के वो लगातार प्रदर्शन कर रहे थे, जिस तरीके से बीते दिनों उन्होंने अपने जो उनके समर्थक हैं, उनके नेताएं नेता हैं, उन सबने मिलकर शपथ लिया था कि लगातार वो इसको लेकर के अपना जो धरना प्रदर्शन है, अपनी जो प्रोटेस्ट है वो चालू रखेंगे और इसके खिलाफ लगातार बोलते रहेंगे। जिस तरीके से बीते दिनों खुला अधिवेशन हुआ, उसमें भी वो लगातार नीतीश कुमार पर आरोप प्रत्यारोप कर रहे थे। लगातार उन्होंने सीएबी को लेकर बोला, एनआरसी को लेकर बोला। एनआरसी का मुद्दा देश में काफी ज्यादा गर्माते चले जा रहा है। जिस तरीके से दोनों सभाओं से राज्यसभा और लोकसभा में इसे पारित कर दिया गया, उसके बाद भी जो राजद है इस पर लगातार अपनी प्रतिक्रिया दे रही है। तेजस्वी यादव लगातार ट्वीट करके इस पर आप अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं और उन्होंने ये भी ट्वीट किया कि आपको अब नागरिकता भी नहीं मिल सकती है और इस काले कानून का साथ नीतीश कुमार का जेडीयू दे रहा है, जो अपने आप को सेक्युलर कहता है। फिर से नीतीश कुमार जी ने अपने नीति, सिद्धांत और विचारों को बेच दिया है। इस तरीके से तेजस्वी यादव ने अपने फेसबुक पोस्ट के जरिए नीतीश कुमार पर निशाना साधने की कोशिश की है। उन्होंने ये भी लिखा है कि इनका भी सपना लगता है अब हिंदू राष्ट्र बनाना का हो गया है, जिसमें कोई सम्मान से नहीं रह सकता है। क्या नीतीश कुमार नहीं जानते कि ये कानून गलत है और समाज को बांटेगा? लेकिन साहब कुर्सी के चक्कर में संविधान, समाज, जनादेश और समाज के लोगों से विश्वासघात कार कर रहे हैं। नीतीश कुमार पर जोरदार हमला बोला है, है तेजस्वी यादव ने अपने इस पोस्ट के जरिए और लगातार वो नीतीश कुमार को सवालों के घेरे में डाल रहे हैं। उन्होंने ये भी ट्वीट किया कि किससे डर से उन्होंने इस तरीके से कट्टर सांप्रदायिक तक बनाने को तैयार हो गए हैं। वो खुद भी चंद दिन पहले तक ऐसे कानून का विरोध कर रहे थे। इन इन सब का मकसद समाज में संदेह पैदा करवाना है और सद्भावना जो है वो पूरी तरीके से खत्म कर देनी है। तेजस्वी यादव की बात करें तो जिस तरीके से खुला अधिवेशन हुआ, उसके बाद फिर उन्होंने नागरिकता संशोधन बिल को लेकर के अपना अपनी तरफ से और अपनी पार्टी की तरफ से जिस तरीके से उन्होंने प्रतिक्रिया दी, लगातार नीतीश कुमार को वो सवालों के घेरे में डाल रहे हैं और अब नीतीश कुमार पूरी तरह से घिर भी चुके हैं, क्योंकि लोग भी उनको ट्रेंड करवा रहे हैं Twitter पर और लगातार सवाल पूछ रहे हैं। फिलहाल इतना ही। तमाम ऐसे खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। नमस्कार।
NEWSONE11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएँ।